बॉलिवुड को वो सूपरस्टार जिन्होंने अपने करियर में अब तक 300 से जादा फिल्मों में काम किया है डेब्यू करते की स्टार ने अपनी एक अलग पहचान बनाई अपने किर्दारों से मेकर्स की पहली पसंद बने और आज की बॉलिवुड के नंबर वन सूपरस्ट दोड़ियो कि अपने बेटों के बज़ा इंडस्ट्री के ऐसे सूपरस्टार भेवानी ऐं अकसर देखने को मिलता है कि सूपरस्टारस अपने इस्तार किड्स में अपनी चवी देखते हैं उनके काफिए इंटिविए ने एक इंट्वी में बताया था कि वह अपने कि सल्मान खान में खुद की छवीद देखते हैं बॉलिवुट के मश्यूर अक्टर धरमेंदर ने अपने अंदाज और अपनी फिल्मों से लोगों का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी अपने करियर की शिवात उन्होंने फिल्म दिल भी तेरा हम भी तेरे से की थी धर कहानी से कम नहीं है एक इंटर्व्य में उनसे सबाल किया गया था कि अगर उन्हें लेकर बायोपिक बने तो उनका रोल किससे नहीं पना चोगे इसके जवाब इंहोंने अपने दोनों की बेटों का नाम नहीं लिया बीबीसी हिंदी के मताबिक धरमेंदर ने अपने जवा बायोपिक में काम करने के लिए पर्फेक्ट है तो उसके लिए सल्मान खान के उनकी पसंद होंके। उन्होंने कहा कि सल्मान और उनमें बहुत समानता है और दोरों की कई आदते भी एक जैसी ही है। वो सल्मान खान के साथ फिल्म प्यार किया तो डर्ना किया में काम भी कर चुके है। बताते कि धर्मेंदर को फिल्मों का शौक शुर्वात सही रहा है। पेशिद्वा के दिनों में अपने गाउं से मीलो दूर चलकर सिनमा घरों में जा कर फिलमें देखने जॉय करते थे वैसे क्या आप सलमान छान को धरमेंदर की बायोपिक में देखना चाहेंगे और आपके इस सबसे कि सलमान इस किरदार में सही बैठेंगे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा